प्रिय विध्यार्तियों, आज हम देखते हैं कवी परीचे, जो हमारे सलेबस में दिया हुआ है, यहां से प्रस्ण निश्चित्रुप से पूछा जाता है। कवी परीचे, जो हमारे सलेबस में किसी भी कवी के बारे में हमसे परीचे पूछा जा सकता है। आसकता है कावेगत विशेष्थाएं बताईए, ऐसा भी आसकता है सिल्प गत विशेष्थाएं क्या हैं, या फिर ऐसा भी प्रस्ण आसकता है कि कवी सूर्दास की भावगत विशेष्थाएं बताईए। तो हमें ये सारी बाते इस टॉपिक के अंतरगा समझना है किसी भी कवी का परीचे जब हम दे तो तीन भागों में इस परीचे को हम बाट लेते हैं विभाजित कर लेते हैं सबसे पहला भाग होता है सामान्य परीचे सबसे पहले हम किसी भी कवीया लेखत के बारे में जब परीचे देना शुरूरू करते हैं तो पहला भाग होता है सामान्य परीचे सामान्य परीचे के अंतरगत हम बताते हैं कि कवी का जन्म कहां हुआ है माता पिता कौन थे कहां तक इन्हों ने पढ़ाई किए इनके जीवन में महत्मुन भूमिगा किसने निभाई है, किसने इनको प्रभावित किया है, साथ ही इनके मिर्थ्यू कबोर कहां हुई है, ये इनका जीवन का समान्य परिचे कहलाता है, दूसरा जो भाग होता है, उसमें इनकी रचनाएं या काविक कृतियां लिखते हैं कि उस कवी या लेखक की काविक कृतियां कौन-कौन सी हैं और तीसरा भाग आता है काविकत विशेष्ताएं या साहितिक विशेष्ताएं अगर कभी होता है तो कावेगत विशियस्ता हैं, और यदि लेखक होता है तो सहितिक विशियस्ता हैं, ये तीसरा भाग होता है, उनके कावियों में या उनकी रचनाओं में कौन-कौन सी विशियस्ता हैं मुख्य रूप से हमें मिलती हैं, ये हम उसके अंतरगत बताते हैं, तो सबसे पहले हम सूर्दास जी का सामानी परीचे लेते हैं, सूर्दास जी का जन्म दिल्ली के निकेट सीही गाउं में हुआ, इनका जन्म 1483 इश्वी में हुआ, इनके गुरु वल्लभाचारी जी थे, सूर्दास जी अस्त्य छाप के शिर्ष कवी भी थे, ये सूर्दास जी क्रिष्ण भक्तिधारा में प्रवत्य थे, क्रिष्ण भक्तिधारा के एक महत्पून कवी थे, सूर्दास जी जन्मान्द थे, जन्म से ही ये अंदे थे, और इनकी मिर्त्यू 1563 इश्वी में हुई, ये इनकी जीवन की मुख्य बाते थी, सूर्दास नाम धान रे जाएगा, सीही गाउं से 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 का सम्मन जोड लेंगे, सीही गाउं में इनका जन्म हो गया था, कृष्ण भक्तिधारा से सम्मन दित कवी हैं, वल्लबाचारी जी गुरू का नाम है, अस्थे चाप के शीर्ष कवी रहे हैं, ये जन्मान्द थे, ये इनका सामान्ने परिचे हैं, दूसरा जो भाग आता है, वो आता है, रचनाय या कावे कृतियां, इनकी कावे कृतियां कौन-कौन सी हैं, तो सूर दास जी के बारे में हैं, सूर सागर, इनका सबसे महत्म रचना हैं, ग्रिंथ हैं, कृति हैं, सूर सागर, सूर सारावली, साहित्ते लहरी, सै से हम सम्मंध जोड़ देंगे सूरदास तो से रचनाई भी आदा जाएगी सूरसाकर, सूरसारावली और साहित्ते लहरी सै से शुरू होने वाली इनकी रचनाई हैं और इनका राम भी सै से शुरू होता है तो इनकी रचनाई या कावे किरतिया दूसरा भाग है फिर परिचे का तीसरा भाग होता है काव्य गत विशेष्टाई अगर हमसे काव्य गत विशेष्टाई पूछी जाती है तो काव्य में दो तरह की विशेष्टाई होती है एक होती है सिल्प गत विशेष्टाई अर्थात व्याकरण संबंदी विशेस्ता हैं कौन सी सेली है कौन सी भाषा है कौन से अलंकारों का प्रियोग करते हैं कौन से रस से संबंदी तरचनाएं है बहुत सारी व्याकरण संबंदी बाते सिल्ब गत विशेस्ताओं में लिखी जाती है फिर दूसरा भाग होता है भावगत विशीष्था है कि अपने इन किर्टियों इन रचनाओं के माद्यम से इन्होंने क्या संदेश देना चाहा है किस चीज का वर्णन किया है मुख्य रूप से लोगों को जनता को समाज को किसके लिए इन्होंने प्रेरित किया है यह भावगत विशेष्थाओं में हम लिखेंगे तो जब भी हमसे काव्य गत विशेष्थाओं पूछेंगे तो काव्य में दो तरह की विशेष्थाओं होगी नमबर वन सिल्प गत और नमबर टू भावगत सिल्प गत में हम केवल और केवल व्याकरण से सम्मंदित बाते लिखेंगे जो उनके साहिते में उनकी रचनाओं में हम नजर आए और भावगत में भावारत सम्मंदित बाते लिखेंगे जो उन्होंने अपने काव्यों में काव्यों की माद्धम से हमें बताने का प्रियास किया है जैसे हम सूर्दास्ति की बात कर रहे थे तो इनकी काव्यगत विशिष्थाएं जिसमें सिल्ब विशिष्थाओं को देखते हैं हम कि इनकी भाषा ब्रज रही है इनकी रचनाएं हैं ब्रजभाशा में हैं तद्भव, तद्सम, प्रधान शब्दावली का प्रियोग करते हैं तद्सम और तद्भव दोनों प्रकार की शब्दों का प्रियोग करते हैं ये स्रिंगार वासल्ले और भक्ती के अनुपम कभी है इनकी रचनाओं में हमें स्रिंगार भी मिलता है वासले और भक्ती रस्त तीनों ही रस्ते सम्मंदित रचनाईन की मिलती है इनकी रचनाओं में अनुप्रास और उपमा अलंकार अधिक प्रियोग किया गया है इन दो अलंकारों का ये ज़्यादा प्रियोग अपने रचनाव में करते हैं ये व्याकरन संबंदी बाते हैं इनको हम सिल्पगत विशेष्थाएं कहते हैं जब काव्यगत विशेष्थाएं पूछी जाए तब तो सिल्पगत और भावगत दोनों विशेष्थाएं बतानी होती केवल सिल्प गत विशेस्ता हैं पूछी जाए हमने तो केवल और केवल व्याकरण संबंधी बाते बताएं और जो भाव गत विशेस्ता हैं बताएं तो उसमें केवल भावार्त संबंधी बाते जैसे सूरदास जी ने अपनी रचनाओं में खृष्ण की लीलाओं से कृष्ण भक्ति का संदेश दिया है। लोक रंजन लोकों को इसके लिए प्रेदित किया है। गुरु महिमा का प्रतिपाधन की है। गुरु महिमा को भी अपने काव्यों में स्थान दिया है। ब्रहमर गीत प्रशंग के माध्यम से इनों ने निर्गुन भक्ती पर सगुन भक्ती की स्रिष्टता को सिद्ध किया है कि वास्तव में निर्गुन की बजाए सगुन भक्ती ही स्रिष्ट है ब्रहमर गीत प्रशंग में इनों ने बताया है यहां ब्रहमर गीत प्रसक में ब्रहमर ओधवजी को कहा गया है और गोपियों को जो संदेश देने आये हैं निर्गूण भक्ती का गोपियों से एस्विकार करती हैं जिससे निर्गूण प्रसगूण की स्रिष्टता सिद्ध हो जाती है तो हम ये विशेश बात का ध्यान रखेंगे जब हमें किसी भी कवी या लेखक का परिचे पूछा जाए जीवन परिचे पूछा जाए तब हम तीनों ही भागों का वर्णन करेंगे सामान्य परिचे, रचनाए और फिर कावेगत या साहितिक विशेशनाए जब हमसे सिल्प गत विशेशता पूछी जाए तो केवल व्याकरण वाली बाते जो उनके कावे में नजर आती है जब भावगत विशेशता हैं पूछे जाए हमसे तो केवल उसमें भावार्त सम्मंदी बाते संदेश, शिक्षा जो भी वो देना चाहा है उन्होंने अपने कावे के मार्धम से वो लिखेंगे और जब कावे गत विशेशता पूछे या साहितिक विशेशता पूछे तो हम दोनों ही बाते लिखेंगे उसमें सिल्प गत भी आएगी और भाव गत भी आएगी ये हमें विशेश धान रखना है और ऐसा ध्हान में रख करके हम जो सलेवस में हमारे कवी और लेखक दिये गए हैं निर्धारित की गए इस वरस की पाठे करम में उनका हम परिचे इस तरह से तयार कलने क्योंकि यहां से दो प्रस्ण हम से पूछे जाएंगे थेंक